हेलो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी है सिर्फ पाँच मिनट वाली। यदि कभी आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि क्या बनाऊँ और टाइम भी कम है, तो बस आप आसानी से इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो फिर देर किस बात की, चलते हैं बनाते हैं। अक्सर हम लोग खीरा कच्चा खाते हैं, सलाद के रूप में खाते हैं, नमक नींबू डाल के खाते हैं, कभी इसकी रेसिपी नहीं बनाते। लेकिन आज मैं इसकी रेसिपी लेके आई हूँ और इतनी ज़ोरदार रेसिपी आप एक बार देखेंगे तो इतना ज़्यादा आपको पसंद आएगा कि आप इस रेसिपी को बिना बनाए रह नहीं पाएंगे। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैं एक बड़े साइज़ का खीरा ली हूँ। यदि आपके पास बड़े साइज़ का खीरा है तो आप एक लें और नहीं तो छोटे साइज़ का है तो दो लें। अब इस खीरा का हमें छिलका निकाल लेना है। छिलका उतार के ही बनाएं, ऐसा ना करें कि छिलका नहीं उतारें, बस डायरेक्ट इसे बना लें। अब हमने खीरे का छिलका उतार लिया है। अब इस खीरे को हमें रफली कट करना है। बस बड़े पीसेस में कट कर लें, कोई ऐसा नहीं है कि छोटे-छोटे में कट करना है। बहुत बार ऐसा होता है कि फ्रीज़ में खीरा रखे रखे सूख जाता है, थोड़ा सा आ, मतलब मुरझा जाता है और कच्चा खाने में सलाद में अच्छा नहीं लगता है, तो आप उस खीरे को भी आसानी से इस रेसिपी में यूज़ कर सकते हैं। अब लेना है हमें एक मिक्सी का जार और जार में सारे खीरे को डाल देना है। अब इसमें डाल देंगे दो हरी मिर्ची। इसमें आप थोड़ा सा तीखा तेज ही रखें, तो तीखा रहता है तो ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। अब साथ में ही डालेंगे एक चम्मच छोटे में कट किया हुआ अदरक। अब साथ में ही डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया। हरा धनिया डालने से टेस्ट तो आता ही है और टेस्ट के साथ थोड़ा सा कलर भी अच्छा आता है। अब ये खीरा पिस चुका है। पीसने के बाद इसका कलर तो सुंदर दिख रहा है और सुंदर के साथ खुशबू भी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आ रहा है। अब इस पिसा हुआ खीरा को एक बाउल में निकाल लेंगे। अब इसमें डाल देंगे आधा कप सूजी, साथ में ही डालेंगे आधा कप चावल का आटा। सूजी और चावल आटा दोनों का क्वांटिटी सेम रहेगा। अब इसमें डाल देंगे दो चम्मच बेसन। बेसन पूरी तरह ऑप्शनल है, यदि आपको इच्छा है तो डालें, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच अजवाइन। अजवाइन से अच्छा फ्लेवर आता है। साथ में ही डाल देंगे आधा चम्मच नमक। अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा धनिया पाउडर। अब इन सारी चीज़ों को पहले सूखा ही मिक्स करते हैं इस तरह से। अब ये सूखा मिक्स हो गया। अब इसमें आधा गिलास पानी डालेंगे और आधा गिलास पानी डाल के पहले मिक्स करेंगे, क्योंकि इसमें सूजी डाला हुआ है तो सूजी पानी सोखता है तो थोड़ा सा ये गाढ़ा हो जाएगा। अभी देखिए, अभी थोड़ा सा भी गाढ़ा लग रहा है। अब इसमें थोड़ा सा पानी और डालेंगे। पानी फिर जैसा ज़रूरत पड़ेगा उस हिसाब से डालें। पानी डाल के मिक्स करेंगे और मिक्स करेंगे इस तरह से लगातार दो मिनट तक चलाएंगे कि अच्छी तरह से ये बैटर लाइट हो जाए।
अभी अच्छी तरह से मिक्स हो गया, अभी रेस्ट होने के लिए 10 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। अब 10 मिनट हो गया है, 10 मिनट में सूजी पूरी अच्छी तरह से फूल चुका है। फूलने के बाद इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो गया है। तो चलते हैं फिर अब चीला बनाने की ओर। अब चीला बनाने के लिए तवे में आधा चम्मच घोल डालेंगे और घोल डाल के इस तरह से एक चम्मच को गोल गोल घुमाएंगे। बस आसानी से ये चीला बन जाता है, बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगता है और टाइम भी नहीं लगता है। और ये चीला थोड़ा सा मोटा ही बनता है तो बहुत ज़्यादा पतला करने का भी ज़रूरत नहीं पड़ता है। अब ऊपर का लेयर हल्का सा सेट हो गया है। सेट होने के बाद आप इसमें थोड़ा सा तेल डाल दें, बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालना है। यदि आपको चीला थोड़ा सा क्रिस्पी पसंद है, कड़क, तो आप तेल इसमें बिल्कुल भी नहीं डालें, बिना तेल का ही ये चीला सेक लें। अब ये एक साइड चीला सीख चुका है, अब दूसरी साइड पलट लेते हैं। पलटने के बाद आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है, एकदम पूरा ग्रीन ग्रीन दिख रहा है और एकदम ये फ्लेवरफुल चीला बन के रेडी हो गया। दोनों साइड अच्छी तरह से सिक चुका है। अब इसे निकाल लेते हैं और बाकी का भी हम सेम तरीके से इसी तरह से सेक लेते हैं। अब ये चीला बन के रेडी हो गया, एकदम क्रिस्पी बना है। आप इस चीला को ठंडा भी खा सकते हैं और ख़ासकर दही के साथ तो इसका टेस्ट तो एकदम जोरदार लगता है। ये एकदम डिफरेंट और यूनिक चीला है। आप इस चीला को एक बार बना लेंगे ना तो आप ज़्यादा क्वांटिटी में खीरे को मंगाएंगे कि खीरे का चीला बनाना है और सभी को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आएगा। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।